नमस्कार में उप्रिया आज है 20 जन्वरी खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार ने मिले COVID-19 के 4000 से ज्याद अमामले शराब बंदी से बिहार का हुआ उत्थान या विनाश ये पता लगाएगी अब नितीश सिरकार फर्वरी तक पूरा होगा अस्वंगठित शेत्र के मज़़ूरों का रजिस्ट्रेशन बिहार के इस पुलीस प्रसाशन को केंद्रे ग्रिहमंत्राले ने दी उत्कृष्ट संसान की ट्रोफी विरात खोली ने ICC टेस्ट रांकिंग में लगाई चला अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से बिहार में प्ले COVID-19 के 4000 से ज्याद अमामले स्वास्त वभाग की तरफ से मिली जानकारी के नसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 4000 63 मामलों की पुष्टी हुई है जो इसके बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संक्या 30481 पर पहुँच गई है इसके साथ ही अगर हम प्रभाविज जिलों की बात करें तो अर्वल में 30 और अंगबाद में 61, बांका में 66, बेगुसराय में 133, भागलपूर में 214, भोजपूर में 58, बकसर में 33, दर्भंगा में 136, इस्चंपारण में 97, गया में 33, गोपाल गंज में 51, जमुई में 42, जहानबाद में 19, कैमूर में 13, कटिहार में 157, खगड़िया में 17, किशन गंज में 49, लखी सराय में 24, मधिपूरा में 142, मधुबानी में 64, मुंगेर में 101, मुझफ़पूर में 136, नालंदा में 122, नवादा में 14, पटना में 99, पुर्णिया में 218, रहतास में 46, सहरसा में 25, समस्तिपूर में 296, सारन में 126, शेखपूरा में 40, पॉल में 40, वेश राली में 96, वेश चंपारन में 106, मामलों की पुष्टी हुई है, इसके लावा 36, सहरसे मामले भी पॉजिटिफ पाए गये हैं, जो दूसरे राजुके हैं, लेकिन इनके सैंपल बिहार के अलग-अलग जिलों में कलेक्ट ही बिहार में बीते दिन के पि अधानी पटना में हुआ था, मनेश महरोत्रा भारत के एक शेफ है, उन्होंने फुडस्तान, NDTV, Good Times द्वारा एक टेलिविशन कुकिंग गेम शो, वीर सांगवी अबॉर्ड, 2010 और 2012 के सर्वशेश्ट शेफ, HT City Crystal Awards, American Express Best Chef of the Year, सहित कई पुरसकार जीते हैं, वो हाली में Master Chef इ लगजरी डाइनिंग है, इसके साथ इनौन सिंगापुर में 2011 के पेटू शिखर संबेलन में भाग लिया, जो हाम अमंतृत किये जाने वाले वो एक मात्रो भारतिय शेफ थे, बिहार और महराश्री सर्कल में ग्रामीन डाक सेवक भरती के रिजल्ट की घोशना, बीते दिन कर दी गई है, जो इसके बाद ही अब बिहार और महराश्री डाक विभाग में 4,360 पदों पर भरतियां की जाएंगी, जो भी उमिद्वार इस परिक्षाब के लिए आवे दिन भर चुके थे, वो इंडिया पोस्ट की ओफिशल वेब साइट आप पोस्ट. आइन पर जोआ क रिजर्ट चेक कर सकते हैं, आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि जारी नोटिफिकेशन के निसार इस वेकेंसी के तहट कुल 4,360 पदों पर भरतियां होंगी, इसमें बिहार पोस्ट सरकल में 1940 पद भरे जाएंगे, जनरल काटेगरी के लिए 903, आर्थिक रूप से क रामलों में उतार चड़ाब जारी है, हालाकि बिहार सरकार इस पूर जोर कोशिश में है कि बिहार के लोगों को कोरोना जैसी बिमारी से जितना हो सके उतना बचा कर रखा जाए, इसको लेकर ही अब बिहार में आयुरवेदिक काढ़ा बांटे जाने की तैयारी हो रही है, इससे संक्रमित मरीजों की इम्म्यूनिटी दुरुस्त होगी और कोरोना से लड़ने में मदद मिलेगी, इसको लेकर स्वास्तिव भाग ने सारी तैयारी पूरी कर ली है, स्वास्तिव भाग के अधिकारिक सूट्रों ने बताया है कि आयुरवेदिक किट का अभी सीमित स् लब्ध होने लगेगा, फिलहाल राजगिये आयुरवेदिक कॉलेज इस्पताल पटना के ओशधीन दर्मान शाला में स्थानिय प्रयोग के लिए इसका अंदर्मान करवाया जा रहा है, असोसियेशन ने सरकार से की स्कूलों को खोलने की माग, कोरोना के तीसरी लहर से इस बाबत असोसियेशन के रास्ट्रिय अध्यक्ष शामयाल एहमद ने कहा है कि उनके आवाहन पर आज पूरे देश के सभी राजो और विहार के सभी 38 जिलों के मुख्याले में असोसियेशन की तरफ से प्रेसवारता का आयुजिन किया जा रहा है, इसके साथ ही स्कूल सं में ठंड की मार्क का सामना हर एक भी हारवासी कर रहा है, आलम कुछ यूँ है कि दोपहर को धूप के आस में लोग अपने कंबलों में दूप के नजर आ रहे हैं, जुसके बाद अब लोगों को ठंड से राखत का इंतजार है, लेकिन लोगों को अब और ज्यादा इंतजा नियुन्तम तापमान 10 डिग्री तक रहा, नालंदा के हरनोत, सिवान के जुरादेई और समस्तिपुर के पूसा में भी तापमान 10 से कम रहा बिहार होमगार्ट कॉंस्टिबल भरती P.E.T. परिक्षा के अड्मिट कार जारी 10 बज़े से शाम 5 बज़े तक CSBC से संपर कर सकते हैं CSBC ने COVID-19 संबंधित सुरक्षा दिशा निर्देश भी जारी किये है और उमिद्वारों से परिक्षा के दिन उनका सक्ती से पालन करने को कहा है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे किस भरती परिक्षा के जरीए Home Guard Police Constable के 551 पदों पर बहाली होगी शराबंदी से बिहार का हुआ उत्थान या बिनाश ये पता लगाईगी अब नितीश सरकार नितीश सरकार साल 2016 में शराबंदी कानून को लागू करने के बाद से ही इस बात पर अडिक है कि सरकार के इस फैस्ते से बिहार के लोगों को बहुत फायदा हुआ है लेकिन बीते कुछ महीनों से बिहार के अलग-अलग जिलों से जहरीली शराबपीने के मामले सामने आने के बाद इस मामले में अब सरकार पबलिक ओपीनियन लेने वाली है जिसके तहती बिहार सरकार शराबंदी से प्रदेश में आए सामाजिक आर्थिक बदलाव का धियन कराएगी इसकी जिम्मवारी चानक के राष्ट्रियर विधी संसान की पंचायती राजपीट को दी गई है संसान की तरफ से राज़ी के अलग-अलग हिस्सों में सर्वेक्षन का निश्कर्ष तक पहुँचने की कवायद की जाएगी इसकी रिपोर्ट दो महीने में आने की सम्भाव ना है बिहार के स्कूलों को अब बिज़्री काटने की धंकी नहीं दे पाएगी बिज़्री कंपनी अब तक कई ऐसे शुकायते सामने आई है जिसमें यह कहा ग्या है कि बिज्री कमपनिया कई कारणों से बिहार के स्कूलों को बिज्री करेक्शन काटने की धमकी दे चुकी है लेकिन अब बिज्री कमपनिया ऐसा नहीं कर पाएंगी क्योंकि सिक्षा विभाग में प्रिदेश की बिज्री कमपनियों को दो टूक हिदायत दी है कि किसी भी कीमत पर बिल ना जमा हो पाने की दशा में माधमिक और उचमाधमिक स्कूलों की बिज्री ना काटी जाए अगर बिज्री काटी गई तो इसके लिए कमपनी के प्रबंध निदेशव जमेदार होंगे जिसको लेकर विभाग की तरफ से एक पत्र भी जारी किया गया है पत्र में साफ कर दिया गया है कि बिज्री कमपनी ना स्कूल से बिलभुकतान के लिए कहेगी और ना ही प्रधाना ध्यापक को बिज्री काटने की धमकी देगी फरवरी तक पूरा होगा संगठित शेत्र के मजदूरों का रेजिस्ट्रेशन बिहार सरकार इंदरों और संगठित शेत्रों के मजदूरों का रेजिस्ट्रेशन करवाने में लगी हुई है जिसके बाद ही अब उमीद है कि फरवरी महीने तक ऐसे मजदूरों के रेजिस्ट्रेशन का काम पूरा हो जाएगा बिहार सरकार के फरवरी के अंति तक निबंधन पूरा कर लिया जाएगा इसके लिए सभी जिलों की पतादिकारियो को निबंधन में रफ्तार लाने और सामाने सर्विस सेंटर पर जाकर निबंधन प्रक्रिया को मॉनिटर करने को कहा गया है ताकि उन्हें सरकार की अलग-अलग योजनाओ का लाब मिल सके उन्हाने ये भी बताये कि श्रमिको के निबंधन के मामले में बिहार देश भर में तीसरे स्थान पर है निबंधित श्रमिकों का डेटाबेस तैयार हो रहा है निबंधित मजदूरों को परिचैपत्र जैसे कार्ड से उन्हें देश से कहीं भी सरकारी योजनाओं का लाब मिलेगा ऐसे में अब बिहार के जो श्रमिक पोर्टल से जुड़ना चाहते हैं वो कहीं भी ऑनलाइन के माधिम से रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं बिहार और बंगाल के बीच होगी बहतर करेक्टिविटी आने वाले दुनों में बिहार और बंगाल के बीच में करेक्टिविटी और ज्यादा बहतर होने वाली है क्यूंकि बिहार और बंगाल के बीच बहतर करेक्टिविटी के लिए पटना कॉलकता एक्सप्रेसवे की योजड़ा अब धरातल पर उतर दे जा रही है इस एक्सप्रेसवे के बनने से बिहार जहारखंड और बंगाल के कई शहरों को लाब होगा खुशी की बाद यह है कि सरकाल ने इसकी घोशना कर दी है जो इसके बाद ही अब ये एक्सप्रेसवे पटना से कॉलकता के बीच बनेगा इसकी लंबाई 550 किलोमीटर होगी इससे ना किवर बिहार की राजधानी पटना और पश्विम बंगाल की राजधानी कॉलकता जाना भी अब आसान होगा सिर्फ इतना ही ने ये एक्सप्रेसवे भारत के लिए बंगाल जाने का एक द्वार भी बनेगा इस बावत नितिन नवीन ने घोशना करते वे कहा है कि पटना कॉलकता एक्सप्रेसवे भी यूपी के परवांचुल एक्सप्रेसवे जैसी सड़के वोगा नेहाग के इस पुलीस प्रसाशन को केंडरे ग्रहमत्राले ने दी उत्कृष्ट संस्थान की ट्रॉफी राजगीर पुलीस प्रसेक्शन केंडर को पुलीस अवर निरिक्षक प्रसेक्शन संस्थान संस्थान के रूपे पुरवी जोन के लिए स्ट्रेश्ट संस्थान के तौर पर बेहतरीन काम करने के लिए पुरस्कृत किया गया है इसका बान में प्रतिश फिस्सा खुला हुआ है जिसमें सभी तरह की प्रसेक्षन पुलीस पदाधिकारी को दिये जाते हैं राजगीर पुलीस अक्याडमी की शिर्वात साल 2018 में बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार द्वारा की गई थी बिहार के 17 law college में दाखिले की मिली मंजूरी अगर आप बिहार से ही है और law की पढ़ाई पूरी करना चाहते हैं तो आपके पास सुनहरा मौका है क्योंकि बीदे दिन चीफ जस्टिस संजे करोल की खंड़ पीट ने कुनाल कोशल की जनहित याचुका पर सुनवाई करते वे बिहार के 17 law college में दाखिले के लिए मंजूरी दे दी है आपकी जनकारी के लिए आपको बता दे कि हाई कोट ने 23 मार्श 2021 के उस आदेश जिसके अंतरगत बिहार के सभी 27 सरकारी और नीजी लॉग कॉलेज में नए दाखिले पर रोक लगा दी गई थी हाला की कोरोना संक्रमन के बीच मासरस्वती की प्रतिमा बनाने में मूर्टिकार पिछले एक महीने से अपने काम में जूटे हुए हैं अब वो प्रतिमा को अंतिम रूप दे रहे हैं लेकिन अभी भी उन्ने डड़ सताय जा रहा है क्योंकि राजी के अधिकतर मूर्थिका लेकर भी कोई चहल कत्मी देखने को नहीं मिल रही है मुर्तिकारों का कहना है कि लोग सरकार के निर्ने का इंतजार कर रहे है आलम कुछ यूँ है कि कोरोना के कारण मुर्तिकारों ने इस साल कम मुर्तिया ही बनाई है पर booking नहीं होने से उनके सामनी आर्थिक समस्या उत्पन होने लगी है मुर्तिकार पाई-पाई जोड़ कर मुर्ति बनाने में लगा रहे हैं हर सार उनको उमीद थी हालाकि साल उनको उमीद थी कि मासरस्वती की प्रतिमा को बेश कर स्थिती सुधार लेंगे लेकिन सरकार द्वारा अभी तक सरस्वती पूजा के आयोजन को ले करके कोई दिशानिर देश जारी नहीं किया गया है भारतिय राष्ट्री राजमार प्राधिकरन द्वारा भारत माला परियोजना फेस दो के तहट बारनसी राज़ी कौलकता एक्सप्रेस वेक अंदर्मान के लिए विधिवत प्रारूप तयार कर लिया गया है बिहार के लिए ये खास इसलिए है क्योंकि इस परियोजना से जुले के चार प्रखंडों को 42 गाउं को जड़ा जाएगा परियोजना के लिए राश्ट्रे राजमार्क प्राधिकरन की तरफ से भूरजन के लिए राजस्विग्राम, रयत, उनके दखल कबजा, लगान रसीद, चक्रिया, सर्वे खतियान से सम्धित सत्यापित रिपोर्ट तैयार की जा रही है वरतमान समय की बात करे तो अधिकांच गाउ, यातायात और अन्यदृष्टी से काफे पिछ रहे हैं सरक नर्बान से इन गाउं में विकास कार्य तेज होंगे जिसकी जानकारी जुलाभु अर्जुन पदादिकारी राजेश कुमार गुपतानी रास्ट्रेकला उत्सब में बिहार के पांच प्रतिभाव ने मारी बासी, बिहार में प्रतिभाव की कोई कमी नहीं है जिसका प्रमान आपको समय समय पर देखने को मिले जाता होगा इसी कड़ी में विहार के 5 प्रतिभाव ने एक बार फिर से विहार का मान बढ़ाने का काम किया है जोसकी तेहती रास्ट्रह कला उतसब प्रतियोगिता में विहार ने पर्चवम लहरा है आलम कुछ यू रहा कि राजु के पांच प्रतिभावशाली बच्चे प्रतियोगिता में पहले दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे है महिस्थानी अखिलोने एवं खेल में बालक वर्ग में रामरतन उचविद्याले सचाई अरवल के छोटु पासवान पहले स्थान पर रहे आपकी जयानकारी के लिए आपको बता दे कि N.C.E.R.T. द्वारा हर साल कलाउट सब का योजिन किया जाता है ये स्कूल स्तर से लेकर प्रखंड जुला और राजुस्तर पर होता है इसके लिए ही राजुस्तर पर 18 बच्चों का चैन हुआ था जिसमें से 5 ने बिहार का वान बढ़ाने का काम किया है म्यूचल फंड के दिवाने हुए बिहार की लोग कोरोना काल में कई लोगों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है क्योंकि संपुर्ण लोकडाउन समेथ अन्य प्रतिबंधों के कारण कई कमपनियों को छटनी का काम करना पड़ा था वहीं कई लोग अपकमाई के अन्यसाधनों को भी तलाशने में जुट गए है इसी कड़ी में अब कोरोना काल ने बिहारबासियों को म्यूचल फंड की तरफ काफी ज्यादा करशित किया है Association of Mutual Fund of India के ताजा अंकडों के नसार महामारी की मार से धार खोते कारोबार के कारण लोग बच्चत राशी को बढ़ाने के लिए Mutual Fund को ठिकाना बनाने लगे है राजवे निवेश के दूसरे विकल्बों की कमी के कारण भी यहाँ पर लोगों में निवेश के लिए पसंदीदा ये बन गया है यही कारण है कि कोरोना के पिछले दो साल में राजवे में Mutual Fund में निवेश की कुल राशी चार गुनी से अधिक हो गई है इतना ही नहीं पिछले साथ साल में Mutual Fund में राजवे से निवेश की कुल राशी चे गुनी से अधिक हो गई है जानवरों की सुरक्षा के लिए वी टी आर में अंटी पोचिंग कैम्प को बढ़ाने की योज़ना बनाई जा रही है छेतर निदेशक एचके रोय ने इस बात की जानकारी दी है रोय की माने तो बागों की सुरक्षा को धियान में रखते वे मुख्यवन प्रतिपालक ने वी टी आर शेतर का दो दिनों तक दौरा किया इस दौरान उन्होंने एपी ओ बनाने के लिए कई बिंदूओं पर निर्देश दिया है ताकि एपी ओ बनाने में कोई तकनीकी कमी ना रह जाए इसके साथ उन्होंने ये भी बता है कि वालमी की टाइगर रिजर प्रसाशन बागों की सुरक्षा के लिए टाइगर कंजर्वेशन प्लान पर काम कर रहा है दस वर्षों के लिए बागों की सुरक्षा और उसके अधिवास प्रबंधन पर काम होगा इसके लावा वालमिकी व्यागर आरक्षिय में वर्तमान में शाकहारी जानवरों की स्थिती का अवलोकन करते वे भविश्य में इसकी संख्या बढ़ाने पर भीबल दिया जाएगा इंदनों बिहार के इंडिये दल के बीच वक्य योध देखने को मिल रहा है कहने को तो इसमें सभी एक जुट है लेकिन जिस तरीके से बयान बाजियां हो रही है ये कई सवाल खड़े कर रही है इसे बीच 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 बीचे दिन मुकेश सेहनी ने गठपंधन तोड़ने की धमकी दे कर मामले को और गर्मा दिया दरहसल हुआ कुछ ही हूँ की बीचे दिन मुकेश सेहनी ने साफ कहा कि बोचोहा सीर पर भाजपा का सीर्ष ट्रेदर्थ उमिद्वार की घोशना करके तो दिखाए हम गठपंधन तोड़ देंगे जुस पर यह भाजपा ने भी पलटवार किया है भाजपा कोटे से नितीश सरकार में मंत्री नीरच कुमार बबलू ने कहा कि गीदर भब की देना बंद करे मंत्री ने कहा कि देर कीज़ बात की है छोड़ कर चले जाए उसके तहत ही अब उत्तरप्रदेश में जीतने वाली पार्टी को लेकर भविश्वानी राजप की तरफ से की गई है जिसके तहट राजित विधायक भाई विरेंदर ने दावा किया है कि उत्तर प्रदेश चुनाव में सपा की बड़ी जीत होगी उन्होंने कहा कि महां की जंता ने तै कर लिया है कि योगी को भगाना है और अखिलेश को लाना है इस दौरान उन्होंने जद्यू के महां चुनाव लड़ने पर भितंज कस्ते वे कहा कि जो पार्टी बिहार में कुछ नहीं कर सकी वो उत्तर प्रदेश में क्या कर लेगी यूपी चुनाव को लेकर जद्यू की भाजपा से बाच्वी जारी वहीं जद्यू ने पुर्वांचल में तै कि अपने उमिद्वार अगले महीने उत्तर प्रदेश में वधानसबा चुनाव का आयूजिन होने वाला है जिसको लेकर बिहार में भी श्रीत लहरी के मौसम में राजर्यतिक गर्मा हट बनी हुई है इसी कड़ी में बीते दिन चुनाव की मद नजर ही जद्यू की तरफ से पुर्वांचल में उमिद्वारों के नाप की घोशना कर दी गई है मिली जानकारी के नसार जद्यू ने भी पुर्वांचल की 51 सीटों पर उमिद्वार तै कर दिये हैं हाला किस दौरान पार्टी के राश्ट्रे ध्यक्ष रलन सिंग ने कहा कि आर्सेपी सिंग का ये कहना है कि गठबंदन के लिए और सीट बटवारे के लिए उनकी भाजपा से बाची चल रही है इसलिए थोड़ा इंतजार हम लोग और करेंगे अगर भाजपा से गठबंदन यूपी में नहीं हो पाया तो हमने यूपी जद्यू अध्यक्ष अनूप पटेल और के सित्यागी को अधिकृत कर दिया है कि चरन बद तरीके सुमिद्वारों का एलान करते चले जाए इस तरह कि आधार कार्ड को UIDAI ने कर दिया इंवालिट भारति विशश पहचान प्राधिकरन ने आधार कार्ड को लेकर बेहद एहम जानकारी दी है UIDAI का कहना है कि खुले बाजार से बनवाया गया PVC कार्ड या प्लास्टिक कार्ड या आधार स्मार्ट कार्ड माने नहीं होगा बाजार के बनवाया गया PVC आधार कार्ड वैलिड नहीं है केवल UIDAI द्वारा जारी आधार PVC कार्ड ही माने होगा UIDAI द्वारा दी गई जानकारी के मताविक लोगों को बाजार से बनवाए गए PVC आधार कॉपी के इस्तमाल से बचना चाहिए क्योंकि बाजार से बनवाए गए कॉपी में सिक्यूरिटी फीचर्स नहीं होते हैं नक्षिन आफ्रिका दी भारत को 31 रनों से मार्ट सीरीज में की बढ़हत साथ आफ्रिका ने तीन माचों की वंडे सीरीज के पहले माच में बीते दिन भारत को 31 रनों से श्रिकस्त दे कर सीरीज में एक श्रूने की बढ़हत हासिल कर ली है मेजबान टीम ने पार्ल के बॉलान पार्क में टॉस जीद कर पहले बले बाजी करते वे कप्तान तेमबा बबुमा ने 110 रनों की पारी खेली वही रासी वॉन डेर डूसन नाबाद 139 रनों पर है और इसकी मदद से निर्धारित पिच्छास ओवर में 4 विकेट पर टीम 296 र ब्रेज शंसी और एंडीले फेल हुक वायों ने दो-दो विकेट चटकाए भारत के दिहास में आज की तारीक कई कार्णों से है दर्ज कलकत्ता में 1870 में हिंदू कॉलिज की स्थापना हुई भारत के पहले परमानू रियाक्टर अपसरा का 1957 को आज ही के दिन ट्रम्बे मे उधगाटन किया गया उनिस संदावर में भारत द्वारा आर्थिक प्रतिबद लगाए जाने के बाद दक्षिन आफ्रिका ने भारतिय जहाजों को अपने यहां सुविधायन नहीं देने की घोशना की के इंद्रसाशित प्रदेश के रूप में मिजोरम और अरनाचल प्र प्रशकार के लिए आज री के दिन चना गया था यह प्रशकार पहली बार किसी सिनेमेटोग्राफर को दिया गया उनस वठासी को आज वी के दिन भारत रत्रन सम्मारित महान स्वत्रं तर्ता सेनानी खान अब्दुलगफवार खान अब आए जानते हैं सराफ़ बाजार औ सोने कभाव 19 जनवरी को 22 क्यारोट के लिए प्रती Journal 46,400 रुपे था 20 चारिट के लिए प्रती दुर्प ग्राम 48,920 रुपे था इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रती किलो 63,200 रुपे था इसके साथ ही राज़ानी पट्टा में पिट्रोल की किमत 105 द.09 रुपे प्रती लीटर और डीजल के दाम 91.09 रुपे प्रती लीटर थे कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप मारे सवालों का जवाब देते रहे हम हर दिन आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल को जिस प्रकार है आपके नुसार COVID-19 के वरतमान परिस्थिती को देखते वे बिहा बिहार में स्कूल को खोल देना चाहिए या नहीं अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अब्डेटे रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बलाइकॉन दबाना नभूले धन्यवाद